हेलो दोस्तों, मैं Anu swagat krti hu आप सबका अपने YouTube channel पर, जिसका नाम है anuscreativityandvlogs। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि हम लोग जा रहे थे शीतला माता के मंदिर, तो हम लोग पहुंच चुके हैं माता रानी के मंदिर। तो अभी हम लोग ले रहे थे यहाँ पर प्रसाद। तो यहाँ पर प्रसाद का क्या है ना कि जहाँ पर भी आप पार्किंग करते हो वहीं से आपको प्रसाद लेना होता है। और यहाँ पर पार्किंग बिल्कुल फ्री थी, तो यहाँ से हमने लिया था प्रसाद। और प्रसाद के साथ में हमने ली थी जीभ। जी हाँ, जीभ। जो लोग, जैसे मेरा बेटा भी बोलता नहीं है तो हमने इसकी बोल दी थी जीभ, मतलब ऐसी ना माता रानी के नाम लेकर ऐसे बोल देते हैं कि जब मेरा बेटा बोलेगा तो मैं जीभ वगैरह चढ़ाऊँगी। कुछ लोग आंखें भी बोल देते हैं, मतलब इस तरह से ना बनी हुई मिलती हैं, चांदी की होती हैं और ये बनी हुई मिलती हैं। तो हमने ये चढ़ाई थी माता रानी की जीभ। और यहाँ पर प्रसाद ले लिया था हमने। और उसके बाद हम लोग गए थे मंदिर के अंदर। तो इस माता रानी के मंदिर की मान्यता की बात मैं बता देती हूँ आपको कि क्या है इसकी मान्यता। तो आपने कृष्ण जी की कहानी सुनी होगी जिसमें पूतना थी, जो कि कृष्ण जी को दूध पिलाया था जिन्होंने। तो वो जो पूतना थी, जब वो कृष्ण जी को दूध पिलाया था तो वो जब गिरी थी, मतलब जब कृष्ण जी ने उनको काट लिया था बहुत ज़ोर से, और जब वो मरी थी, मतलब गिर गई थी, तो वो इतनी बड़ी थी, इतनी बड़ी थी कि जहाँ पर वो गिरी थी वहाँ से उनका सर इस जगह पर आकर गिरा था। और जब इनका सर यहाँ पर आकर गिरा था तो उस जगह को शीतला माता का मंदिर बनाया गया है, जहाँ पर उनका आकर सर गिरा था, उस जगह पर आकर बना था ये शीतला माता का मंदिर। और तब कृष्ण भगवान ने उनको ये आशीर्वाद दिया था कि जैसे मैंने तुम्हारा दूध पिया है वैसे ही आपको सारे संसार के लोग मतलब आपको पूजेंगे, आपको मतलब कोई भी आपको गाली गलौच या आपको कोई भी बुरा भला नहीं कहेगा और आप भी माता की तरह ही पूजी जाओगी। तो तब से यहाँ की मान्यता है कि सभी लोग यहाँ पर आते हैं और अपने कुछ लोग बच्चों को लेकर आते हैं, कुछ लोग शादीशुदा हो, मतलब जो शादीशुदा जोड़े होते हैं ना, वो लोग आते हैं यहाँ पर अपनी मन्नत मांगने और यहाँ पर अपना चढ़ाने के लिए प्रसाद वगैरह। तो यहाँ की ये मान्यता है। मुझे भी ये सब पहले नहीं पता था, तो यहाँ पर मुझे आकर पता चला था। ये मेरी सासू माँ जी ने बताया था मुझे कि यहाँ की ये मान्यता है। तो अभी हम लोग जा रहे थे मंदिर के अंदर, तो यहाँ पर ना एक पुल बना हुआ था, फ्लाई ओवर सा जैसे ऊपर से, तो ऊपर की तरफ से हम लोग गए थे। तो इस तरह से बनी हुई थी यहाँ पर। तो यहाँ पर सनी भी पैदल पैदल चल रहा था। और यहाँ पर ना सर्कल बने हुए थे डिस्टेंसिंग के लिए, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए।
तो जगह जगह पर सर्कल बने हुए थे गोले गोले। और मंदिर के अंदर का तो मैं शूट नहीं किया था जहाँ पर माता रानी की मूर्ति थी, क्योंकि वहाँ पर अलाउड नहीं था। मंदिर के अंदर आपको पता होगा अलाउड नहीं होता है। और यहाँ पर एक जगह थी जहाँ पर मन्नत का घर बनाया जाता है, अपनी मन्नत मांगी जाती है। तो मैंने भी, मैंने और मेरे हस्बैंड दोनों ने मिलकर यहाँ पर मन्नत का घर बनाया था। और पहले मेरे हस्बैंड ने बनाया था और फिर मैंने बनाया था। तो हम लोगों ने दोनों ने मिलकर मन्नत का घर बनाया था, छः मंजिला घर बनाया था हम लोगों ने। क्योंकि कहते हैं यहाँ पर जो भी मन्नत मांगो वो पूरी होती है और सभी लोग यहाँ पर बना रहे थे अपना अपना घर। इसी तरह से आपने देख रहे होगे पीछे सब जगह यहाँ पर बना हुआ है सभी का इसी तरह से मन्नत का घर। और अभी मेरे हस्बैंड बना रहे थे तो इसमें जो थोड़ी बहुत कमियाँ रह गई थी वो फिर मैं बनाऊँगी, मैं कंप्लीट करूँगी उन्हें। और ये सब मुझे पहले नहीं पता था, ये सब मुझे वहीं जाकर पता चला था कि ऐसा भी कुछ होता है। तो आप में से कुछ लोगों को अगर पता ना हो तो आप लोग भी जाए, जाएंगे वहाँ पर कभी, तो आप लोग मन्नत का घर ज़रूर बना के आना। और वहाँ यहाँ पर ना तालाब की मिट्टी से भी मन्नत मांगी जाती है, यहाँ पर मिट्टी रखी हुई थी, उसमें भी तालाब की मिट्टी बोलते हैं, उससे भी मतलब मन्नत मांगी जाती है वहाँ पर। और यहाँ पर ना मेरे हस्बैंड ने पीछे दीवार <laughs> नहीं लगाई थी, तो मैं उनको बोल रही थी कि आपने दीवार तो लगाई नहीं पीछे घर के, तो वही मैं लगा रही थी। तो हम दोनों ने ही मिलकर अपना घर बना लिया है। तो कैसा लगा हमारा घर, मन्नत का घर, आप लोग बताना ज़रूर, कभी सपना सच होगा तो। और ये हम लोग मंदिर के बाहर ही बैठे हुए थे सभी लोग। ये है मेरी देवरानी और ये उनकी बेटी, क्योंकि उसके भी बाल कटने थे, चढ़ाने के लिए चढ़ाने थे। और ये है मेरे देवर, ये मेरे जेठ जी, उनके भी बेटे के बाल चढ़ने थे, मतलब हम सभी लोग गए थे मिलकर साथ में। और ये देखिए सनी भी लग रहा है मस्ती करने। और गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई थी और यहाँ पर ना ज़्यादातर लोग आपको येलो येलो कपड़ों में ही दिखाई देंगे सभी लोग, क्योंकि यहाँ पर यही मान्यता है कि येलो कलर के कपड़े ही पहनने होते हैं सभी को ज़्यादातर। कुछ ना कुछ मतलब थीम सी होती है ना सभी की, देखो येलो येलो दिख रहा होगा आपको पीछे, तो यही चीज़ थी यहाँ पर। तो यहाँ पर येलो येलो पहने हैं फ्रेंड्स। हम बैठे हुए हैं यहाँ पर माता रानी के मंदिर में। और ये देखिए सनी, इनका मुंडन नहीं कराया हमने, सिर्फ थोड़े से बाल कटिंग कराए थे, थोड़े से बाल कटाए थे इसके भी और इसके भी, और बाकी सारे बच्चों के थोड़ी थोड़ी सी बाल कटिंग कराए थे। और अभी बस हम जाने वाले हैं।
और ये देखो दीदी, हेलो दीदी,
हाय।
कहाँ आए हैं हम बता दो।
हाय।
जाने पकड़ सनी को। कहाँ पे आए हैं?
हम आए हैं शीतला माता के मंदिर में गुड़गांव। गुड़गांव आए हुए हैं।
आप तो सेकंड टाइम आए हो ना?
थर्ड बार।
थर्ड बार, तीसरी बार।
तीसरी बार।
पहले कब आए थे?
पहले आदित्य की बार को आई थी, फिर लव्या के बार को।
लव्य अलग आया था, साथ में तो आया था लव्य, अलग अलग आए थे। और यहाँ पर देखिए आप लोग, यहाँ पर भी मंदिर के बाहर बैठे हुए हैं। जस्ट हम बिल्कुल मंदिर के बाहर, ये अंदर मंदिर है और ये मंदिर के बिल्कुल बाहर ही बैठे हुए हैं। मतलब मंदिर के अंदर ही हैं हम लोग, लेकिन एंट्री यहाँ से होती है मंदिर के अंदर आने के लिए। और ये मंदिर के बाहर हम लोग बैठे हुए हैं और सभी लोग यहाँ से एंट्री करके आ रहे थे। और कुछ लोग शादीशुदा जोड़े थे, जो नए शादी के जोड़े होते हैं वो भी जाते हैं। और ये देखिए यहाँ पर बैठी हुई है लवी, कुहू और रिशु, तीनों बैठे हुए हैं ऊपर। और यहाँ पर सनी भी खेल रहा है। और गर्मी बहुत ज़्यादा थी, धूप बहुत ज़्यादा थी और हम सारा सामान गाड़ी में ही रखे आए थे अपना, मतलब खाना वगैरह ना यहाँ पर खा के जाना होता है तो फिर बाद में लेकर आए थे जाकर। और ये है कृष्ण तालाब, यहाँ पर ही मुंडन हॉल है, मतलब यहीं पर हमने बच्चों के बाल कटिंग कराए थे थोड़े थोड़े से, वो मैंने शूट नहीं किया था क्योंकि बच्चों के साथ में नहीं हो पाया था। और यहाँ पर मुंडन हॉल, कृष्ण तालाब, जहाँ पर मैंने तालाब की मिट्टी मन्नत का घर बनाया था, ये वो जगह है यहाँ पर। और अभी हम लोग वापस जा रहे हैं, तो अभी हम जब वापस जा रहे हैं तो वापसी में मैंने देखा कि जहाँ पर हमने अपनी चप्पलें उतारी थी वहाँ पर मेरी चप्पल गायब थी, तो मेरी चप्पल चोरी हो गई। मैं नंगे पैर वापस आई घर पर क्योंकि मुझे नंगे पैर ही वापस आना पड़ा। और यहाँ पर ना बच्चों को एक दो खिलौने वगैरह दिलाए थे हमने, बहुत ज़्यादा खिलौने नहीं दिलाए थे, बस सनी को एक बैट बॉल दिला दिया था और एक दो टॉय और दिला दी थी बच्चों को। और यहाँ पर सभी जगह मतलब खिलौने की दुकानें तो थी ही, ऐसा तो होता ही नहीं कि कहीं पर मंदिर हो बड़ा और वहाँ पर खिलौने वगैरह ना हो और बच्चे ना लें, ऐसा भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पर हमने बैट बॉल लिया था ये सनी के लिए। और उसके बाद हम लोग वापस आ रहे थे तो रास्ते में बच्चों को भूख लग रही थी, तो यहाँ पर हमने रोका था हाईवे पर, मतलब हाईवे पे चढ़ने से पहले ही था ये एक रेस्टोरेंट टाइप का। तो यहाँ पर हम लोगों ने खाया था, थोड़ा सा चाय वगैरह पी थी और थोड़ा सा पकौड़ी वगैरह ले ली थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा नाश्ता कर लिया था बच्चों ने और हमने, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। और यहाँ पर इन्होंने पी थी शिकंजी, क्योंकि यहाँ पर जैन शिकंजी के नाम से फेमस थी। तो बे वो और इसके पापा ने दोनों ने शिकंजी पी। और यहाँ पर थी पकौड़ियाँ, कई तरह की पकौड़ियाँ थी मिक्स, तो हमने सबने पकौड़ियाँ भी खाई थी। और ये हाईवे पर था मेन। और उसके बाद हम लोग आ गए थे घर। तो ये कूड़े का ढेर तो आपको याद ही होगा ना, मैंने पिछली वीडियो में दिखाया था आपको। तो ये वही कूड़े का ढेर है।
और उसके बाद जब हम वापस आ रहे थे तो यहाँ पर आपको टेंट लगे हुए दिखाई देंगे। तो ये जो टेंट हैं, ये आपको दिखाई दे रहे हैं, ये टेंट हैं जो किसानों ने आजकल आंदोलन किया हुआ है, ये वो हैं जहाँ पर किसानों ने आंदोलन छेड़ा हुआ है अपना। और यहाँ पर जगह जगह पर टेंट लगे हुए हैं और सड़कें जाम की हुई हैं। मतलब एक तरफ़ का रास्ता पूरा रोका हुआ है किसानों ने, जिसकी वजह से हमें भी थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई थी रास्ते में जब गए थे हम, क्योंकि रास्ता रोक, रोका हुआ है। आप देख रहे हो कितनी दूर तक इन लोगों ने अपना बनाया हुआ है, अपना घर बसाया हुआ है, <laughs> टेंट लगा लगा कर जगह जगह। और ऐसा काफ़ी दूर तक चल रहा था किसानों का आंदोलन की वजह से ना लोगों को बहुत परेशानी भी हो रही है और पूरी सड़कें जाम की हुई हैं इन्होंने। मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा कि ऐसा चल रहा है उनका टेंट वगैरह लगाकर। तो देख रहे हो आप कितना लंबा लगा हुआ है इनका। पता नहीं आंदोलन कब ख़त्म होगा, लोगों को परेशानी कब ख़त्म होगी इस तरह से। तो बस उसके बाद हम लोग आ गए थे घर। तो घर आकर बस फिर मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था। और चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।